गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Std-3 की टीचर हूँ, मेरा नाम सुधा है। तो बच्चों, आप लोग को आज मैं हिंदी लिटरेचर का दो क्वेश्चन आंसर पहले लिखा चुकी हूँ, बाकी जो दो क्वेश्चन आंसर्स है आज लिखाऊंगी। यानी प्रश्न नंबर वन टू आप लोग लिख चुके हो, आज मैं थ्री और फोर लिखाने जा रही हूँ। कॉपी प्लस पेंसिल लेकर आप सभी बैठ जाइए। हाँ तो बच्चों, आप लोगों ने चार शब्दार्थ और दो प्रश्न उत्तर लिख चुके हैं, है ना। तो आज मैं प्रश्न नंबर थ्री और प्रश्न नंबर फोर लिखाने जा रही हूँ। यहाँ देखिए, प्रश्न नंबर थ्री, राजा मिदास को लालच की सजा कैसे मिली? राजा मिदास को लालच की सजा कैसे मिली? उत्तर, राजा मिदास जिस वस्तु को छूता वह सोना बन जाता। उसकी बेटी भी सोने की बन गई। राजा मिदास जिस वस्तु को छूता वह सोना बन जाता। कॉमा लगाना है आप सभी को। उसके बाद उसकी बेटी भी सोने की बन गई, पूर्ण विराम। इस प्रकार उसे लालच की सजा मिली। तो आप लोगों को पता है ना बच्चों, देवदूत राजा मिदास को क्या आशीर्वाद दिए थे कि जो भी चीज़ तुम छुओगे वह सोने की हो जाएगी। तो राजा जब अपनी बेटी को जैसे ही छुए तो क्या हो गया, उनकी बेटी भी सोने की बन गई, है ना। तो लालच का सजा तो मिल गया, उसको क्या पता था कि बेटी को भी सो-, छुएंगे तो वह सोने की हो जाएगी, है ना। अब आइए प्रश्न नंबर फोर, देवदूत ने अपना वरदान वापस क्यों लिया? देवदूत ने अपना वरदान वापस क्यों लिया? उत्तर, राजा मिदास को अपनी गलती का पश्चाताप करते देख देवदूत ने क्या है, राजा मिदास को अपनी गलती का पश्चाताप करते देख देवदूत ने अपना वरदान वापस ले लिया, है ना। क्या है, राजा मिदास को अपनी गलती का पश्चाताप करते देख देवदूत ने अपना वरदान वापस ले लिया। पूर्ण विराम। तो बच्चों टोटल चार प्रश्न उत्तर लिखा चुकी हूँ मैं, आप लोग अच्छी तरीके से लिखो। हाँ, आज मैं आप सभी को होमवर्क क्या दे रही हूँ, learn question answer of chapter four, sorry learn one two question answer of chapter four, और साथ में ये चार शब्दार्थ भी याद करोगे। ओके बच्चों, बाय।